है था है यूद्ट मॉर्णिंग कैसे यो आप सर्थ हूंगे वेल्कम बैङ तू माइ चैनल बेखें फ्रेंड्स हमारे यहां का मॉर्णिंग का नजारा कुछ इस तरह करेते हैं और इस तरह के मकान रहते हैं हमारे यहां लेकिन हमारे दो हैं एक इस तरह का भी है और एक सिमेंट वाला भी है मॉर्निंग का नजारा बहुत अच्छा लगता है उस तरफ धूप आ गही है हमारे तरफ नहीं आईए अभी साथ वजे करीब मैंने ये सूट किया है और आज मैं आप लोगों को गोवर की लिपाई बताने वाली हूँ तो गाउं में इस तरह के आंगन होते हैं सिमेंट वाले भी होते हैं लेकिन वो यहां ज़्यादा सेक्सफुली नहीं होते हैं दूप और बारिस यहां ज़्यादा होती है तो इस वज़े से उफट जाता है सिमेंटून का तो पहले हम इस तरह से आंगन साफ कर लेंगे उसके बाद गोवर और लाल मिट्टी से उसको लीप लेंगे ताकि घर में कोई बच्चे हो या हमको घार बाहर बैटके खाना बना तो आसानी से चल सकते हैं बहुत लोगों से लिप और यह कोई बड़ान नहीं होता मुझे तो मेरी ममी रहती है पापा रहते हैं ममी भी आचकल थोड़ा तवट थीक नहीं है तो ये मैंने कर लिया, मुझे तो बहुत पसंद ही सब तो मेरी रिक्वेस्ट है कि जो लोग घर से बाहर रहते हैं बाहर रहना हर किसी का मजबूरी होता है लेकिन घर में भी अपना बना के रखिए अच्छा लगेगा कभी अगर गर्मियों में घूमने आओ तो अपने घर की अलगी बात होती है वहाँ रहो, खाना बनाओ, खाओ और रिस्ट करो तो बहुत अच्छा रहता है तो ये देखी फ्रेंस, मैंने अब लीप लिया है और साम को मैंने ये दिखा रही हूँ तो सूखने के बाद कुछ ये इस तरह से लगता है बहुत अच्छा लगता है, यहाँ पर बैठ जाओ, नंगे पाओ, घूम लो तो रात को मैं सूट कर रही हूँ ये सब तो देखी फ्रेंस, गर्मियों में तो बहार जितने भी लोग रहते हैं गाउंसे बहार, गर्मियों में हर कोई घूमने आता है तो यह देखी फ्रेंस, यहाँ की ग्रीनरी देखके मन एकदम ऐसा हो जाता है कि कुछ पूछो मत, और पहार तो हमारी देव भूमी तो है यह बहुत अच्छी मैं तो बहुत प्राउट फील करती हूँ कि मैं उत्राखन से हूँ तो देखी फ्रेंस, इस तरह करना जारा कुछ बीस में नदी है और इस तरफ उस तरफ खेत है और आई होप कि आपको पसंद आया होगा मेरा यह ब्लॉग अगर पसंद आया होगा तो लाइक से सब्सक्राइब करना बैल आइकन को भी प्रेस कर देना इसी तरह की मैं नई नई वीडियो आपके लिए लाती रहूँगी तब तक के लिए बाई बाई